हाइ वीवर्स जायका इंजया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है काफी वीवर्स की डिमांट ही कि आप रस GSA कला है की रेसिपी अपछट करें इसलिए आज हम आपके साथ share करने वाले हैं ब्रेड रसम Brit bag की रेसिपी इसकी recipe बहुत ही आसान है और बहुत ही tasty रस्मलाई बनती है तो चलिए शुरू करते हैं ब्रेड रस्मलाई बनाने के लिए हमने लिए पाँच ब्रेड की slices एक लिटर फुल क्रिम डूद और ड्राइफुर्स में हमने लिए बादाम, काजू इसी के साथ हमने लिया है एक टीसपून वेनिला कस्तड पाउडर एक चुटकी केसर हाफ टीसपून छोटी लाची का पाउडर और पांच टेबल स्पून चीनी हमने जो ब्रेट की स्लाइसिस लिए इसे कट कर लेंगे इसे राउन सेप में कट करने के लिए हम इस तरह के धक् कि छोटी कर्टोरी का इस्तेमाल करेंगे हमने इस तरह से राउंड सेप में इसको कट कर लिया है हमने ब्रेट की एक स्लाइस में से इसी दो स्लाइसिस बनाई है यानि कि हमने टोटल दस स्लाइसिस बनाई है अब ब्रेट का यह जो बचा हुआ है इसका इस्तेमाल करके हम ब्र दोध लिया है Tradition of Mushpad ब्रहत हुपां आ उब हाई फ्लेम पर इसमें गवाल आनने के बाद घेजिकंषक को कर देंगे और इसमें एट करेंगे गोल कि हम इसमें थोड़ा सा एट करेंगे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुलिकुन कोज़ाइगे कि मेरे चुछ र सब्साइड खरेगे कि SH Just Under in this करने के बाद हम संब भी लो फ्लेम पर पकाएंगे तो यहाँ पर कस्तरड पाउडर केट करना बिल्कुल औसन त्सफनाल लेकिन जब हम इसे एट करेंगे तो हमाया दूट जो है वह जल्दी से गाड़ा हो जाएगा और हमें दूट को ज्यादा रिड्यूस नहीं करना पड़ेगा और अब इसे अच्छा सा कलर देने के लिए हम इसमें एट कर देंगे एक चुटकी केसर अच्छे से मिक्स कर लेंग तो यहां पर इसे लो फ्लेम पर पकते हुए 20-25 मेट हो चुकी है और दूद का आधा इससा रिड्यूस हो चुका है इस स्टेज पर हम इसमें एट कर देंगे चीनी अच्छे से मिक्स कर लेंगे है जीने दूध में अच्छे से गूल चुकी है अब हम इसमें एट करेंगे छोटी लाइची का पावडर अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि इसी के साथ हम इसमें एकर देंगे ड्राइफरूट commanders हम यहां पर μεादाम की आधी क्वंटिि यह रखेंगे और आधी क्वंटिटी को ग्रीशिंग के लिए रखेंगे और काजु पूरे एट कर देंगेस आप यहां पर पिस्टे भी एकर सकते हैं अच्छेज Max करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर पांच मिनित तक और पकाएंगे तो यह बनकर तयार है अब गेस की फ्लेम को ओफ करके से रूम टेंपरेचर पर कुछ देर के लिए ठंडा करेंगे हमें इसकी कंसिस्टन्सी को कुछ हैसा रखना है हम इसे ज्यादा गाड़ी नहीं करेंगे क्य करेंगे और छमर्म की मदश से इस तरह से में इस पर मलाई एट करते रहेंगे अब हमते की स्लाइस को इस तरह से मलाई के बोल में सीफ 15 से 20 से कि लिए अब हम इसको सर्विंग प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे और चम्मस की मदस से इस तरह से इस पर थोड़ी से मलाई और रेट करेंगे और इसे ड्राइफ रूट्स से गानिश कर लेंगे तो लीजिये खाने के लिए तैयार है ब्रेड ड्रस मलाई अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेर करें और कॉमेंट में हमें जरूर बताएं कि ये रेसीपी आपको कैसी लगी और ऐसी ही आसान रेसीपीस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें